नमस्कार, आप देख रहे हैं Kisan Tak और मैं हूँ आपका दोस्त ankit sharma. आज इस वीडियो में बात करेंगे देश के मौसम की, तो वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आपको पता चले आपके प्रदेश के, आपके जिले के मौसम का हाल। तो जैसे कि आप और सभी जानते हैं, पश्चिम विक्षोभ सक्रिय हुए हैं, जिस कारण से देश के तमाम ऐसे राज्य हैं, तमाम ऐसे इलाके हैं जहां पर बारिश की स्थिति बन रही है, ठंडी हवाएं चल रही है, शीतलहर चल रही है, कोहरे का प्रकोप है और पहाड़ी इलाकों में समय बर्फबारी हो रही है। जी हां, जब पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होते हैं तो अपने साथ में पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी लेकर आते हैं और मैदानी इलाकों में ठंड लेकर आ रहा है। तो अगर हम बात करें आईएमडी के पूर्वानुमान की, तो आपको दिखा पाएंगे हम 17 जनवरी 2024 के मौसम का हाल, कहां कहां बारिश हुई, कहां कहां आंधी, कहां कहां तूफान आया। अगर हम बात करें पहाड़ी इलाकों की, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, उत्तराखंड, तो यहां पर हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में अभी धुंध की स्थिति बनी हुई है। ठंड का एहसास यहां लोगों को लगातार हो रहा है और कुछ कुछ इलाकों से हल्की फुल्की बर्फबारी की संभावना और खबरें आ रही हैं। अगर हम बात करें हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली की, तो ये रीजन अभी भी इस समय रेड अलर्ट है। यहाँ पर तापमान में लगातार गिरावट है, तेज शीतलहर का प्रकोप यहाँ पर है, साथ ही साथ दिन और रात के समय यहाँ पर धुंध छाई हुई है। हालांकि कुछ एरिया में दिल्ली एनसीआर के आसपास दिन के समय में धूप देखने को मिली है, लेकिन सुबह और रात की अगर हम बात करें तो धुंध की स्थिति और शीतलहर की स्थिति बनी हुई है। वेस्ट उत्तर प्रदेश के इलाकों की बात करें, तापमान में गिरावट है लगातार यहां पर देखा जा रही है। अगर हम बात करें इस राजस्थान के इलाकों की, यहां पर पाले गिर रहा है, तापमान में गिरावट है। इस राजस्थान में भी तापमान में गिरावट है, पारा गिरा है। और ये जो इलाके हैं वेस्ट मध्य प्रदेश की, यहाँ भी तापमान में गिरावट देखी जा रही है, ठंड का एहसास लोगों को हो रहा है। ईस्ट मध्य प्रदेश का भी यही हाल है। और उत्तर प्रदेश से अगर हम आगे चलें, बिहार की स्थिति यही है। बिहार के बाद गैंगटोक वेस्ट बंगाल में धुंध की स्थिति है, झारखंड में धुंध की स्थिति है और यहाँ तक उड़ीसा तक ये जो धुंध की मार है यहाँ तक आ रही है। अगर हम बात करें पूर्वोत्तर के राज्यों की, तो कुछ इलाकों में अगर हम बात करते हैं असम, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, तो यहाँ पर धुंध की स्थिति बनी हुई है। और अरुणाचल प्रदेश में कुछ कुछ जगहों पर बारिश है। दक्षिण के तमाम इलाके इस समय मौसम शुष्क बना हुआ है, हालात पहले से बेहतर है। मराठवाड़ा हो, तेलंगाना हो, अगर हम दक्षिण में आते हैं तमिलनाडु, पुडुचेरी, कोस्टल कर्नाटका, केरल, तो यहाँ पर मौसम साफ है। अगर हम बात करें सौराष्ट्र, कच्छ, गुजरात की, तो यहाँ पर भी मौसम शुष्क बना हुआ है, सामान्य बना हुआ है। आने वाले 24 घंटे अगर हम बात करें, यानी कि 18 जनवरी 2024 को कैसा रहेगा देश में मौसम का हाल, तो पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने के कारण देश में अगर उत्तरी भारत की बात करें तो अभी भी ठंड का एहसास लोगों को हो रहा है और दिन और रात के समय लोगों को ठंड का एहसास हो रहा है, यानी सुबह अर्ली मॉर्निंग और रात की अगर हम बात करते हैं तो ठंड का एहसास लगातार लोगों को हो रहा है। अगर हम बात करें हिमाचल प्रदेश, उत्तर उत्तर प्रदेश, तो यहाँ पर तापमान में गिरावट देखी जा रही है। साथ ही साथ पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, यहाँ पर पाले में ता, तापमान में गिरावट है, पारे में गिरावट है। सुबह शाम के समय ठंड का एहसास हो रहा है। दिन की स्थिति अगर हम बात करें, दिन में कुछ कुछ इलाकों में धुंध की खबरें नहीं आने की अनुमान है। अन्य इलाकों की बात करें, वेस्ट उत्तर प्रदेश में धुंध की स्थिति है, बिहार तक धुंध की स्थिति है। पूर्वोत्तर के राज्यों की अगर बात करें, असम, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, यहाँ धुंध की स्थिति है। झारखंड में धुंध की स्थिति है। ईस्ट मध्य प्रदेश, ईस्ट राजस्थान, कोल्डे यहाँ पर है, ईस्ट राजस्थान के तमाम इलाकों में। और देश के अन्य इलाकों की अगर हम बात करें, सौराष्ट्र, कच्छ, गुजरात रीजन का इलाका, मराठवाड़ा, विदर्भ, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, तेलंगाना, अगर दक्षिण में अगर हम आ जाएं तमिलनाडु, पुडुचेरी, कोस्टल कर्नाटका, केरल, तो यहाँ पर मौसम साफ है। लेकिन आने वाले 24 से 48 घंटे ऐसा बताया जा रहा है पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने के कारण देश के जो तमाम इलाके हैं, खासकर हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, पंजाब, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, इन इलाकों में ठंड का एहसास लोगों को अभी और, और होगा। 24 से 48 घंटे अभी और ठंड का अनुमान है। उसके बाद थोड़ा सा मौसम में थोड़ा तब्दीली देखने को मिलेगी। खासकर पहाड़ी इलाकों में बात करें तो वहां पर बर्फबारी का सितम अभी जारी रहेगा। मैदानी इलाकों में कुछ कुछ इलाकों में ऐसा भी अनुमान है आईएमडी का कि हल्की फुल्की बूंदाबांदी हो सकती है और जब ये बूंदाबांदी होगी तो अपने साथ में कहीं ना कहीं तापमान में गिरावट लाएगी, लोगों को ठंड का एहसास होगा। हालांकि दिल्ली एनसीआर के आसपास के रीजन की बात करें तो दोपहर के समय धूप में तेजी देखने को मिली है, लेकिन सुबह शाम अभी भी कड़ाके की ठंड पड़ रही है और जो कोहरा है वो लगातार छा रहा है सुबह शाम के समय। और इससे जो इम्पैक्ट पड़ रहा है वो चाहे वो हवाई यातायात हो, हवाई यात्रा लोग जो कर रहे हों, चाहे वो अगर रेल यात्रा कर रहे हो या फिर सड़क की पर यात्रा कर रहे हों, तो उन सबको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। फ्लाइट्स काफ़ी सारी कैंसिल हुई हैं, कुछ डिले हैं। ट्रेन्स की अगर बात करें, ट्रेन भी काफ़ी डिले है और कैंसिल हुई हैं। साथ ही साथ अगर मैदानी इलाकों की बात करते हैं, सड़क परिवहन जो है वो भी इससे काफ़ी प्रभावित है। रोड एक्सीडेंट्स की तमाम ऐसी खबरें देखने को मिलती हैं। तो हम भी आपसे यही कहेंगे, खेती किसानी और मौसम से जुड़ी तमाम खबरें हम आपको दिखाते हैं। इसका दिखाने का उद्देश्य यही है कि इससे आप अपना डेली रूटीन सेट कर सकें ताकि आपको किसी प्रकार की कोई परेशानी ना हो। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, देखते रहें Kisan Tak. धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।